हम अपने आपको स्वभगे सालिय अन्वाउ कर रहे हैं बहुत लंबे समय के इंतजार के बाद ग्रेश्टी डायरी ऐसे बजार में खुली वी थी एक दो लेकिन सही लोकेशन सही जगह नहीं होने के कारण ग्राक तक नहीं पहुच पार थे ग्रेश्टी डायरी लोगों तक फेमस है पर हम अपनी सेवा दे नहीं भारते तो आज इस प्रूटन मॉल में खुलने के बाद हम में आशा है कि प्रतीज दिन जो यहां के फॉल होती है और जो हमारा विशेश कर में इसको पर रहेगा दूद में कि दूद के लिए लोग काफी मिलाउट करता है और यहां का दूद हम मानते हैं सबसे अच्छा विशुद्ध है तो पहला फोकस दूद पर देंगे और उसक जो रिस्पंस मिलेगा तो आशा कि यह काम बढ़ते जाएगा और हम इसे अपना सभाग्य मानते हैं कि लोगों की हमें दूद देने से दूद मिलेगी देखिए मिठाया तो आपको हर जगह मिल जाएगे मैं यह से नहीं बोलती हूं लेकिन आज सबसे ज़्यादा चाहिए दूद जो दूद की प्योर्टी सब चाहते हैं बच्चे हो बड़े हो हर किसी के लिए क्योंकि इस चीज का मानना जब मैं करती हूं जब मेरे बच्चे आते हैं मेरी बेटियां तेरा है पुर से वो लोगों आते हैं तो बलते मम्मी यहां के जैसे दूद दही पनीरे सब न करते हैं क्योंकि इसकी कैसे हम गरम करते हैं दूद और इसके मलाई जो मोटी परत बैठती है ना उससे पहचान आ जाता है घर में लेडिज लोगों देखिए 15 दिन का जामा करके आराम से आधा किलो तीन पाव एक किलो घी निकाल लेते हैं इसी दूद से देखिए और हम य यह सोचते हैं कि हम अच्छा से अच्छा जाएं यह और जगह जाएगा लोग और एक मुह से मुह बात जाएगी तो चीजें और बढ़ेगी और आगे जाएगा जादी आपणों को आमों वीडियो टी भल लगिला तेवे आमों चैनेल को लाइक, शेर और सब्सक्रेब करेबा कुछ जमा भी बुलनतु नहीं